मिर्जापूर्थाना चीलने के अंतरगत ग्राम गडगेडी के प्रिधान चंदरशेखरी आदव ग्रनवासियों के साथ अदिशासी अभिएनता को पत्र सोपा गया और ग्रामवासियों की भावना को व्यक्त करते हुए पत्र के माध्यम से बिजली विबाग की अधिकारी को अवगत कराये गया कि पिछले 25 दिन से गाओं में ट्रांसफार्मर जला हुआ है जिसकी ओनलाइन शिकायत की गई लेकिन 25 दिन बीच जाने के बाद भी विद्ध विभाग की अधिकारी ग्रामीडों के समस्याओं से अन्भिग्य है और किसी भी प्रकार की शिकायत का समाधन नहीं किया गया उन्होंने यह भी बताए कि जब पूरा देश गांधी जैनती मना रहा था तो गड़गेरी गाओं में अधेरे में गांधी जैनती मराई यहां तक कि उन्होंने पत्र के माध्यम से बताए कि पूर्वी उत्तर प्रदेश में माता है जीतिया का तेहार जो की निर्जल रहती है बहुती समस्याओं का सामना करते हुए उन्होंने इस जीवित पुत्र का व्रत को भी निभाया ग्राम वासियों का कहनाए कि विभिन विदुत के अभाव में गाउं के बच्चे सिक्षा और चिकिस्ता से जूज रहे हैं जिसकी खबर लेने वाला कोई नहीं है उन्होंने पत्र के माध्यम से गाउं के जलेवे ट्रांसफार्मर को अविलंब बदलवाने की मांग की सब्सक्राइब कर दिया गया तीन दिन बाद मकैनिक आए नोचे को किया पावर हाउस से आके कहा कि आपका ये ट्रांसफार्मर जल गया इसको आनलाइन आप लोग अपलाई कर दीजिए ग्रामिडों ने अनलाइन अपलाई भी कर दिया उसके बाद जो है कि 24 घंटेम कहें आपका लग जाएगा आद तक नहीं लगा पिर एक अक्टूबर को एक सियंस आपको हम कहें एसडियो कच्छमा को कहें जेही को कहें तो लोग इनने का कि ठीक है आपका इक दो दिनों टांसफार हमान लग जाएगा उसके बाद आज 20 दिन हो गए टांसफार में लगा भी न कि आ रहे ना तो एसडियो कच्छमा न जी जिससे कि हम लोग को दो अक्टूबर को राष्ट पीता महादमा गांदी का जनम दिन भी अंधेरे में मनाना पड़ा हिंदूओं का सबसे बड़ा तेवार जो औरते निरा जली रहती है उसको भी उन लोगों ने इस भीशड गरी में किस तरीके से बिना लाइन के अबना भरत पूरा किया रोज मर्रा की जिंदगी नर्क बनके रह गई है वीच दिनों से घरामीडों का बच्छों का पढ़ाई बाधीत हो रहा है अब पसू पालक परिशान है इस परसानी को लोग लेकर हम आये थे आच्छी पेक्सियन को पत्रक दिये इन्होंने जो है कि जही को कहा है जही ने कहा कि गालम प्राजबार मर्म जो है कि रिजिव करा के लगवार है ठीक